नासिक से शुरू हुआ किसानों का मार्श महराष्ट की राजधानी मुंबई पहुच चुका है 180 किलोमेटर लंबा पैदल सफर तैकर 35,000 से ज़्यादा किसानों ने आज अपनी मांगों को लेकर महराष्ट विधानसबा का घेराव करने का एलान किया है भारतिय किसान संग के बैनर तले आयोजेत इस मार्श में राजध के सभी क्षेत्रों से किसान शामिल हुए है किसान सरकार से कर्ज माफी और अपनी फसलों के लिए उचित समर्थन मूल की मांग कर रहे है इस मार्च में किसानों के अलावा हजारों की संक्या में आदिवासी भी हिस्सा ले रहे हैं आदिवासीों का कहना है कि वन अधिकारी जब चाहे उनकी जमीन खोट देते है और उनकी फसल बर्बाद कर देते है उनकी मांग है कि सरकार जमीन का मालिकाना हक आदिवासियों को सौपे किसानों का यह लॉंग मार्च महाराश्ट की फड़नविस सरकार के लिए सिरदर्थ साबित हो सकता है महाराश्ट विधानसभा में बजट सत्र चल रहा है इस दोरान राज्जिकी क्रिशी विकासदर में गिरावट का मुद्दा भी जोर शोर से उठाया जा रहा है फिलाल महाराश्ट सरकार के मंत्रियों ने किसानों से बातचीट शुरू कर दी है वामपंती संगटनों के अगुआई में हो रहे आंदोलनकारी किसानों के मार्च को शिवसेना, मंसे और आमादमी पार्टी ने समर्थन का एलान कर दिया है अगले साल महाराश्ट में विधानसभा चुनाओ भी होने है ऐसे में बीजेपी सरकार भी किसानों का गुस्सा मोल नहीं लेना चाहेगी